हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। GS Pointer सीरीज ये चलाई जा रही है। इस सीरीज के अंतर्गत आपको सभी टॉपिक कवर किए जाएंगे। इस टॉपिक के अंतर्गत आते हैं भारतीय इतिहास, भारतीय राज व्यवस्था, सामान्य भूगोल, सामान्य विज्ञान, आर्थिक एवं सामाजिक विकास, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी। अभी तक हमने भारतीय इतिहास के टॉपिक को कंप्लीट किया है, जिसके अंतर्गत एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न इंडिया के बारे में पढ़ा हुआ है। तो ये सभी टॉपिक हमने कंप्लीट किए हुए हैं। अब आता है आज का हमारा टॉपिक भारतीय राज व्यवस्था एवं शासन से संदर्भ में। सबसे पहले तो हम उसी तरीके से पढ़ेंगे कि पहले नंबर पर टॉपिक देखेंगे, फिर उनकी विस्तृत में चर्चा करेंगे। यह जो GS Pointer है वह पुनरावलोकन का सार है, जो कि तथ्यात्मक और तौर पर बिंदुवार जो प्रश्न है उनका एक संकलन है, जिसको एक संक्षिप्त रूप में एक रिवीजन के तौर पर दिया गया है, जो कि आपके आने वाले exam UPPSC, UPSC, U MPPSC, RO ARO और भी अदर स्टेट पीसीएस के एग्जाम और भी अन्य एग्जाम जो वन डे एग्जाम है उन सब के लिए यह जो सीरीज है वह लाभदायक रहेंगी। चलिए तो शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि हमारे भारतीय राज व्यवस्था एवं शासन के अंतर्गत कौन कौन से टॉपिक आते हैं। तो इन टॉपिक के बारे में देखते हैं। पहले नंबर पर आता है भारत के संवैधानिक विकास, भारत की संविधान की प्रमुख समितियां, संविधान के स्रोत, भारतीय संविधान के प्रमुख भाग, उद्देशिका, शासन प्रणाली, राष्ट्रीय प्रतीक, राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र, नागरिकता, मूल अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, मूल कर्तव्य, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, केंद्रीय मंत्रिपरिषद, महान्यायवादी एवं महाधिवक्ता, महानियंत्रक लेखा परीक्षक। वरीयता अनुक्रम दिया गया है जिसमें संसद, लोकसभा और संसद सेकंड में राज्यसभा दिया गया। फिर इसके अंतर्गत संसद थर्ड में कार्य संचालन एवं विधायी प्रक्रिया को दिया गया, संसदीय समितियों के बारे में, संसदीय अधिनियम, सर्वोच्च न्यायालय, राज्यपाल, राज्य विधानमंडल एवं मंत्रिपरिषद, उच्च न्यायालय एवं अधीनस्थ न्यायालय, केंद्र राज्य संबंध, आपात उपबंध, वित्त आयोग, योजना आयोग, लोकपाल एवं महत्वपूर्ण आयोग, अस्थायी विशेष प्रावधान, चुनाव आयोग, राजनीतिक दल, संविधान संशोधन, राजभाषा, पंचायती राज और कुछ वर्गों के लिए विशेष प्रश्न उपबंध और विविध के संदर्भ में सभी प्रश्नों को सॉल्व किया जाएगा। तो इसके अंतर्गत ये जो सीरीज है जिसमें सभी प्रश्नों का एक संक्षिप्त की दी गई है। चलिए तो हमारे इस राज व्यवस्था के टॉपिक को शुरू करते हैं। इस टॉपिक के अंतर्गत कि सबसे पहले तो भारत के संवैधानिक विकास के अंतर्गत टॉपिक को फिनिश किया जाएगा। इस टॉपिक के अंतर्गत आता है पहले नंबर पर कि भारत में रेगुलेटिंग एक्ट, भारत में रेगुलेटिंग एक्ट के संदर्भ में एक क्वेश्चन पूछा गया है कि कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किस एक्ट के संदर्भ में किया गया। तो ये सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा। भारत में औपनिवेशिक भारत शासन के संदर्भ में अठारह सौ तिरासी का इल्बर्ट बिल का उद्देश्य क्या था कि जहां तक अदालतों की दांडिक अधिकारिता का संबंध था वह भारतीय तथा यूरोपीय लोगों को बराबरी से रोकना था।
अब आता है आपका नेक्स्ट कि भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ के संदर्भ में सही क्या है कि विधि निर्माण के लिए अतिरिक्त सदस्यों की संख्या कम से कम छः और अधिक से अधिक बारह कर दी गई और प्रांतीय और केंद्रीय विषयों में किसी भी तरह का भेदभाव नहीं रखा है। तो यह भारतीय परिषद अधिनियम के संदर्भ में। फिर आता है भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे में लागू किया गया कि तीन फरवरी अठारह सौ तिरानवे को लागू किया गया। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के तहत है कि सदस्यों को पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार नहीं था। भारतीय संघीय न्यायालय की स्थापना किस कब की गई थी? उन्नीस सौ सैंतीस में की गई थी। फिर आता है कि भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्रदान की गई भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के अंतर्गत। फिर आता है नियंत्रण परिषद की स्थापना किसके द्वारा की गई? पीट्स इंडिया, पीट्स का भारतीय अधिनियम सत्रह सौ चौरासी, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना नियामक अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर, इंग्लिश मिशनरियों का भारत आगमन चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह, गवर्नर जनरल की परिषद में कानूनी सदस्यों की नियुक्ति चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह के तहत दी गई। अब आता है भारत में अंग्रेजी की शिक्षा की नींव निम्नलिखित के द्वारा रखी है। पहला आता है अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट, दूसरा आता है general committee of public instruction अठारह सौ तेईस, तीसरा आता है पार्श्ववाद और आंग्लविद विवाद, ये सभी अंग्रेजी शिक्षा की नींव के निम्नलिखित के कारण पड़ी हुई थी, प्रमुख कारण थे। अब आता है उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम की प्रमुख विशेषताओं के बारे में, जिसमें प्रांतों की कार्यकारी सरकार में द्वैत शासन की व्यवस्था, केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायी शक्ति का हस्तांतरण, ये सभी उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम की प्रमुख विशेषताएं हैं। अब आता है ब्रिटिश संसद में चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के साथ व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया अठारह सौ तेरह के चार्टर अधिनियम द्वारा। भारत में राजस्व ब्रिटिश संसद के नियंत्रण में आ गया, किसके अंतर्गत? अठारह सौ अंठावन के अधिनियम के अंतर्गत। ब्रिटिश भारत में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था सर्वप्रथम की गई उन्नीस सौ नौ के अधिनियम, जिसे पार्लियामेंट्री सुधार के नाम से जाना जाता है। अब आता है कि भारतीय विधानपालिका प्रथम बार द्विसदनीय बनाई गई उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम में। अब आता है आपका नेक्स्ट कि भारतीय सिविल सेवा के संदर्भ में सही कथन दिया गया है कि भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में भारतीय सिविल सेवा के लिए एक अलग परीक्षा का प्रावधान किया गया है जो भारत में होनी थी। भारतीय सिविल सेवा उन्नीस सौ इकतालीस में भारतीयों का प्रतिशत यूरोपवासियों से अधिक था। अब आता है ब्रिटिश भारत में प्रांतीय स्वायत्तता शुरू की गई थी भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के तहत। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में प्रांतीय सरकार के कार्य आरक्षित या रिजर्व या अंतरित या ट्रांसफर्ड विषयों के अतिरिक्त बांटे गए थे। न्याय प्रशासन, स्थानीय स्वशासन, भू राजस्व एवं पुलिस में से आरक्षित है या न्याय प्रशासन, भू राजस्व और पुलिस प्रशासन। फिर आता है कि निम्नलिखित अधिनियम द्वारा एक सौ बीस सदस्यों वाले चैम्बर ऑफ प्रेसिडेंस की व्यवस्था की गई उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम द्वारा। अब इसमें निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए दिया गया है, जिसके अंतर्गत आपका ए, कौन सा कथन सही है, तो इसमें आपका दूसरा कथन सही है, पहला कथन गलत है। कि पहला कथन कहता है कि उन्नीस सौ उन्नीस में मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड सुधार में इक्कीस वर्ष से अधिक की आयु की सभी महिलाओं के मताधिकार की संस्तुति दी गई और उन्नीस सौ पैंतीस के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में विधानमंडल में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों का प्रावधान किया गया। तो इसके अंतर्गत आपका दूसरा सही है, पहला गलत है।
अब आता है केंद्रीय विधानसभा में के वे निर्वाचन जो भारतीय शासन अधिनियम 1919 के तहत हुए हैं, वह 1926 और 1945 के निर्वाचन। अब आता है कि भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत भारतीय विधायिका का अंतिम निर्वाचन आयोजित किया गया 1945 में। राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित है भारत सरकार अधिनियम 1935 से और पहली बार भारतीय परिषद अधिनियम 1861 द्वारा। भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव है चार्टर एक्ट 1833 के अंतर्गत। भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत प्रस्तावित संघीय प्रणाली है भारत संघ में। भारत में संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन आधारित है भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। भारतीय सरकार द्वारा 1935 की मुख्य विशेषताएं कि इस अधिनियम में अखिल भारतीय महासंघ भारत संघ, जिसे फेडरेशन ऑफ इंडिया के नाम से का प्रावधान था, यह भारत प्रांतीय स्वायत्तता के सूत्रपात का संकेत था और इसने प्रांतीय स्तर पर द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त पर कर केंद्र में लागू किया। अब आता है एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वि शासन भारत में लागू किया गया 1935 के अधिनियम द्वारा। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। 1935 के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियां दी गई थी गवर्नर जनरल को। संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। अब आता है आपका नेक्स्ट कि भारत शासन अधिनियम 1935 में स्वीकार किए गए महत्वपूर्ण स्थायी अवयव हैं कि विधानमंडल के लिए निर्वाचित और जवाबदेही प्रतिनिधि, एक संघ की योजना पर विचार, विधानमंडल के लिए सरकारी सदस्यों को समवाचित किया जाना। अब आता है 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत है। बर्मा भारत से कब अलग हुआ था? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के फलस्वरूप। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में कांग्रेस के मंत्रिमंडल बना हुआ था कुल आठ प्रांतों में। एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था क्रिप्स मिशन द्वारा। अब जाता है क्रिप्स मिशन के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए जो कि सही है। आपको डायरेक्ट ही याद करने हैं कि संविधान सभा में प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित और साथ ही भारतीय रियासतों द्वारा नामित सदस्य होंगे। नया संविधान स्वीकार करने के लिए जो भी प्रांत तैयार नहीं होगा उसे यह अधिकार होगा कि वह अपनी भावी स्थिति के बारे में ब्रिटेन के साथ अलग संधि पर हस्ताक्षर करे। अब आता है कि कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत को आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि जनसंख्या के अनुपात में था दस लाख व्यक्ति के। फिर आता है कि कैबिनेट मिशन के सदस्य कौन थे? Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps और ए बी अलेक्जेंडर। भारतीय संविधान सभा का गठन कब किया गया? कैबिनेट मिशन योजना 1946 के तहत। प्रथम अंतरिम सरकार राष्ट्रीय सरकार की घोषणा की गई थी 24 अगस्त 1946 को। फिर आता है 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति थे Jawaharlal Nehru, C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad, doctor S Radhakrishnan और जगजीवन राम में से अगस्त 1946 में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं है डॉक्टर एस राधाकृष्णन। अब इसमें कथन और कारण दिए गए हैं, जिसमें कथन तो सही है लेकिन कारण गलत है। कथन कहता है कि वेवेल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदुओं और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होती है और वेवेल योजना का विचार था कि ऐसी व्यवस्था से भारत का बंटवारा बच जाता। तो ये कथन गलत है, ये कथन सही है। अब आता है भारत के संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम प्रस्तुत किया गया था 1934 में स्वराज पार्टी तथा एम एन राय के द्वारा। अब आता है संविधान सभा के बारे में सही कथन दिए गए हैं कि पहला इसके अंतर्गत दिया गया है कि इसमें बड़ी संख्या में समितियों की मदद से काम किया और उसमें प्रारूप समिति के सबसे महत्वपूर्ण है। दूसरा कथन दिया गया है कि इसमें अल्पसंख्यक समुदाय जैसे ईसाई, एंग्लो इंडियन और पारसी सभी को पर्याप्त प्रतिनिधित्व दिया गया। तीसरा आता है कि इसकी चुनाव प्रक्रिया भारत शासन अधिनियम 1935 की अनुच्छेद अनुसूची पर आधारित थी और कर समाप्ति और शैक्षणिक योग्यता कारण मताधिकार सीमित था और बहुदलीय निकाय था। तो इसके संदर्भ में चारों ही कथन इसके सही है। अब आता है आपका नेक्स्ट इसके अंतर्गत कि भारतीय, भारतीय संविधान सभा के सही कथन दिए गए, जिसके अंतर्गत पहला आगे दिया गया कि अब एक्स मताधिकार पर आधारित नहीं था। दूसरा दिया गया है कि यह कई समितियों के माध्यम से कार्यरत थी और तीसरा दिया गया है कि यह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम नहीं थी। भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा में सदस्यों को विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया। संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव हुआ था प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा। संविधान सभा की प्रथम बैठक उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा। भारत के संविधान निर्माती सभा या संविधान सभा के अध्यक्ष कौन रहे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई 9 दिसंबर 1946 को। संविधान सभा के चुने गए स्थायी अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा के प्रारंभ में अस्थायी उपाध्यक्ष जो कि प्रथम मनोनीत उपसभापति नामित किए गए वह फ्रैंक एंथोनी है। भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन शुरू हुआ था 9 दिसंबर 1946 को। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का सभापति चुना गया 11 दिसंबर 1946 को। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था 13 दिसंबर 1946 को। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव या प्रस्तावना प्रस्तुत किया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा। जवाहरलाल नेहरू ने भारत की संविधान सभा जिस बैठक के उद्देश्य से प्रस्ताव रखा था वह कौन थी? प्रथम अधिवेशन की पांचवी बैठक। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था 22 जनवरी 1947 को। भारतीय संविधान के निर्माण से सही कथन है कि पहला आता है कि पंडित नेहरू के उद्देश्य से प्रस्ताव का जो संविधान सभा द्वारा स्वीकार किया गया था, संविधान के निर्माण पर असर था, उद्देश्य का बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्यों की पूर्ति करती थी और संविधान को भारत के लोगों ने आदेशित किया हुआ था। भारतीय संविधान को बनाने के लिए भारतीय भारतीय संविधान को बनाने के लिए भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए? कुल 11 अधिवेशन हुए। फिर आता है कि 24 जनवरी 1950 को सदस्यों पर द्वारा हस्ताक्षर के लिए पुनः संविधान सभा के समवेत होने वाले शामिल करने के लिए अधिवेशनों की संख्या कुल कितनी थी? 12 थी। भारत के संविधान के निर्माण संविधान सभा का समय कितना लगा? 2 वर्ष 11 महीने 18 दिन।
अब आते हैं सही सुमेलित में कि संविधान सभा के पहले स्थायी उपाध्यक्ष कौन है? S C Mukherjee. प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य के एम मुंशी। राजस्थान की रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाले संविधान सभा के सदस्य वी टी कृष्णामाचारी और संघ संविधान समिति के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू रहे। अब आता है संविधान सभा में भारतीय संविधान के तृतीय वाचन का प्रारंभ कब हुआ? सत्रह नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन रहे? B N Rao. अब आता है आपका कि संविधान भारतीय संविधान के प्रारूप तैयार किया गया था बी एन राव के द्वारा। Bharat ka samvidhan पूर्ण रूप से तैयार हुआ था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। संविधान भारतीय संविधान पूर्णतः लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। संविधान को छब्बीस जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए लिया गया क्योंकि कांग्रेस ने स्थिति को उन्नीस सौ तीस में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। भारतीय संविधान को अपनाया एवं अधिनियमित किया गया था, कब किया गया था? संविधान सभा द्वारा। Bharat ka samvidhan अंगीकृत एवं अधिनियमित हुआ था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है छब्बीस नवंबर को। भारत के संविधान की अंतिम बैठक कब हुई थी? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। इसके बाद आता है कि निम्नलिखित घटनाओं के कालानुक्रम को व्यवस्थित किया गया है, जिसमें सबसे पहले से आखिरी तारीख तक की तिथि दी गई है। ये पहला कि पहले नंबर पर आता है कि संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी, फिर प्रारूप समिति की पहले नंबर पर ये आता है, फिर प्रारूप समिति की नियुक्ति की गई थी, फिर भारतीय संविधान को अंगीकृत एवं अधिनियमित किया गया और फिर उसके बाद भारतीय संविधान के प्रवृत्त होने की तिथि को घोषित किया गया था। बी आर अंबेडकर ने संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था किसके द्वारा? बम्बई प्रेसिडेंट की के पूना से। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म एवं मृत्यु, जिनका जन्म अठारह सौ इक्यानवे और मृत्यु उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। अब आता है इसमें सही कथन दिए गए हैं कि तृतीय गोलमेज सम्मेलन के विचार विमर्श की परिणति भारत सरकार के अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के पारित होने के रूप में हुई थी। दूसरा इसमें कथन दिया गया है कि भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस ने ब्रिटिश भारत के सूबों और भारतीय रियासतों के एक संघ पर आधारित ऑल इंडिया फेडरेशन के गठन का उपबंध किया हुआ था। अब इसमें कथन और कारण दिए गए हैं, जिसमें कथन और कारण तो सही है लेकिन एक दूसरे के स्पष्टीकरण नहीं है। कथन कहता है कि Bharat ka samvidhan देश की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है और कारण कहता है कि इसमें गृहीत संविधान कहा जाता है। अब आता है कि संविधान सभा में वैक्स मताधिकार को पंद्रह वर्ष के लिए स्थगित करने की बात की थी मौलाना आजाद ने। भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनीतिक दल के रूप में भंग कर दिया जाना चाहिए, यह सुझाव किसके द्वारा दिया गया था? महात्मा गांधी के द्वारा। अब आता है कि एक संविधान एक मशीन की तरह बेजान बेजान चीज है, इसमें वे लोग जीवन फूंकते हैं जो इसका नियंत्रण करते हैं। भारत में बस कुछ ईमानदार लोगों की आवश्यकता है जिनके लिए राष्ट्रहित ही सर्वोपरि है। यह किसके द्वारा कहा गया था? राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। अब आता है कि अपनी राष्ट्रवादी प्रतिक्रिया में भारतीय संविधान के निर्माताओं ने अल्पसंख्यकों के हितों तथा भावनाओं के महत्व को कम करके आंका था। यह कथन किसका था? आइवर जेनिंग्स का। अब आता है नेक्स्ट की भारतीय संविधान में कांग्रेस संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था, या ग्रीनविल ऑस्टिन ने कहा। और भारतीय संविधान में कुल बारह बारह पंद्रह महिलाएं शामिल थी, महिला सदस्य शामिल थे। अब आता है अब आता है आपका संविधान सभा की प्रमुख समितियों के बारे में कि संविधान सभा की संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। फिर आता है संविधान सभा की समितियां और अध्यक्ष, जिसमें मूल अधिकार सरदार पटेल के द्वारा, संचालन समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू और प्रारूप समिति के अध्यक्ष बी आर अंबेडकर और कार्य संचालन या ऑर्डर ऑफ बिजनेस की जो अध्यक्ष है वह के एम मुंशी थे। संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन रहे हैं? सरदार पटेल। संविधान सभा ने बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन किया उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन रहे? Doctor B R Ambedkar. संविधान सभा द्वारा स्थापित मौलिक अधिकारों और अल्पसंख्यकों हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष सरदार पटेल को बनाया गया। डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान समिति की प्रारूप समिति के अन्य सदस्य कौन थे? छह सदस्य थे। डॉक्टर अंबेडकर की अध्यक्षता में गठित संविधान सभा की प्रारूप समिति के मूल सदस्य थे N Gopal Swami Ayyangar, K M Munshi, Alladi Krishna Swami Ayyar, Mohammad Saadatullah, B L Mitra, D P Khaitan इसके प्रमुख सदस्य थे। इसमें बी एल मित्र के स्थान पर एन माधवराव तथा डी पी खेतान की मृत्यु के बाद टी टी कृष्णमाचारी को प्रारूप समिति इसमें शामिल किया गया था। संविधान निर्माता समिति में झरना समिति के अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब आता है संविधान सभा के स्रोत के बारे में कि संविधान के स्रोत में आते हैं कि भारत के संविधान में उद्देश्य का, का विचार कहाँ से लिया गया? यूएसए के संविधान से। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में सर्वोच्च थी संविधान। भारत में न्यायिक पुनरीक्षण की संकल्पना की गई थी संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। भारत में संघात्मक व्यवस्था के संबंधित है कनाडा से। भारतीय संघवाद जिस देश की पद्धति पर आधारित है वह कौन सा है? कनाडा। भारतीय संसदीय प्रणाली ब्रिटिश संसदीय प्रणाली से इस बात से भिन्न है कि भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की प्रणाली है। न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था कहाँ पर है? भारत और यूएसए में है। भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ में समान रूप से लक्षण पाया जाता है वह कौन सा है कि संविधान के निर्वाचन के लिए परिसंघीय उच्चतम न्यायालय का होना। अब आता है कि भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची देन किसकी है? ऑस्ट्रेलिया की। फिर आता है भारतीय संविधान की राज्य की नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना आधारित है आयरलैंड के संविधान पर। भारतीय संविधान में राज्यों की संघ की संकल्पना का प्राप्त किया गया है ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका कनाडा के अधिनियम से। फिर आता है कि राज्यसभा के गठन में प्रतिभा, अनुभव एवं सेवा को प्रतिनिधित्व देने के लिए भारतीय संविधान निर्माता प्रभावित हुए थे आयरिश गणतंत्र से। अब इसमें सही सुमेलित दिया गया है संवैधानिक प्रावधान और स्रोत है कि मूल अधिकार मूल अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका अमेरिकी अधिकार पत्र में, शासन की संसदीय प्रणाली ग्रेट ब्रिटेन यूके, आपातकाल के समय मूल अधिकारों का स्थगन जर्मनी के बीमर संविधान से, राजनीति राजनीति के निर्देशक तत्व विधि का शासन आयरलैंड के आयरिश संविधान से, विधि का शासन इंग्लैंड से, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से, राष्ट्रपति के विचारार्थ राज्यपाल द्वारा विधेयक को संरक्षित करना कनाडा के संविधान से लिया गया। विस्तृत उभयनिष्ठ सूची या समवर्ती सूची का प्रावधान ऑस्ट्रेलिया से, मंत्रिमंडलीय सरकार ब्रिटिश सरकार संविधान से, केंद्र राज्य संबंध कनाडा के संबंध संविधान से और भारत में राज्यों का संघ है तथा संघ में अधिक शक्तियां निहित है वह कनाडा से लिया गया। अब आता है प्रावधान और स्रोत दिए गए हैं कि मौलिक अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका से, राज्य के नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से, केंद्र की अवशिष्ट शक्तियां कनाडा से और आपातकालीन शक्तियां जर्मनी से ली गई हैं। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लिया गया है कहाँ पर? रूस पूर्वीय सोवियत संघ के संविधान से। अब इसमें कथन और कारण दिए गए हैं जिसमें दोनों सही है और दोनों एक दूसरे की व्याख्या नहीं है। कथन कहता है कि भारत का संविधान सबसे अधिक लंबा है, फिर कारण कहता है कि मौलिक अधिकारों का अध्याय अमेरिकन संविधान के मॉडल से लिया गया। अब आता है कि भारतीय संविधान में सन्निहित मूल अधिकारों की अवधारणा ग्रहण की गई है कहाँ से? संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। फिर आता है पहला पूर्ण रूप से लिखित संविधान है अमेरिका का संविधान है। अब आता है कि संविधान के भाग और अनुच्छेद एवं अनुसूचियों के बारे में कि भारतीय संविधान की गणना की दृष्टि से कौन सा आर्टिकल है? चार सौ अड़सठ आर्टिकल अनुच्छेद चार सौ अड़सठ है। भारतीय संविधान में आरंभ से अनुच्छेद थे और वर्तमान में भी क्रमांक के अनुसार अनुच्छेद है, वह तीन सौ पंचानवे है। भारतीय संविधान में कुल अनुसूचियां हैं, बारह अनुसूचियां आती हैं। फिर आता है आपका कि भारतीय संविधान के आरंभ में अनुसूचियां थी, तो भारतीय संविधान के आरंभ में आठ अनुसूचियां थी। सही कथन दिया गया है कि भारत के संविधान की नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं अनुसूचियों के संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया। भारतीय संविधान को विभाजित किया गया है बाईस भागों में और वर्तमान में इनके अनुसार बाईस पच्चीस भाग हैं। मूल संविधान में कितने भाग, अनुच्छेद, अनुसूचियां हैं? बाईस भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां हैं। नागरिकता से संबंधित प्रारूप के संदर्भ में जिस भाग में है वह कौन सा है? भाग दो आता है। फिर आता है सही सुमेलित दिया गया है कि संविधान के भाग एक में संघ और उसका राज्य क्षेत्र दिया गया है, भाग चार ए में मौलिक कर्तव्य, भाग दो में नागरिकता और भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्व दिए गए। और भी अन्य सुमेलित हैं जिसमें नागरिकता का प्रावधान संविधान के भाग दो में, मौलिक अधिकार भाग तीन में, मौलिक अधिकार मौलिक कर्तव्य भाग चार ए में और संघ संविधान के भाग पाँच में और राज्य संविधान के भाग छह में आता है। और भी इसमें सुमेलित है कि नई राज्यों का गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के अंतर्गत आता है। नागरिकता का प्रावधान भारतीय संविधान के भाग दो में, मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के भाग तीन में और प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए के अंतर्गत आती है। अब आता है प्रावधान और संविधान के भाग दिए गए हैं कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व भाग चार के अंतर्गत आते हैं, संघ राज्य क्षेत्र भाग आठ में, पंचायत भाग नौ में, नगरपालिकाएं नौ ए में, निर्वाचन दस में, अधिकरण अधिकरण जो है वह आता है पंद्रह चौदह ए में। फिर आता है सहकारी समितियां नौ ए में, ग्यारह ए में, ग्यारह बी में। फिर आता है आपका संघ एवं राज्यों की अधीन सेवाएं आती हैं पंद्रह में और आपात उपबंध जो आते हैं वह आपके अठारह में आते हैं। अब आता है कि भारत के महान्यायवादी के संबंध में उपबंध दिए गए हैं कि संविधान के भाग पाँच में अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत है। भारत के संविधान के भाग सोलह संबंधित है कुछ वर्गों के विशेष उपबंध से। भारतीय संविधान में राजभाषा संबंधी प्रावधान है भाग सत्रह के अंतर्गत। अब इसमें प्रावधान और ए, कुछ संविधान के भाग दिए गए। राजभाषा जो है वह सत्रह में दिया गया। संघ राज्य क्षेत्र आठ में, अनुसूचित जनजाति क्षेत्र दस में दिए गए। अधिकरण जो दिया गया है वह चौदह ए के अंतर्गत दिया गया। अब आता है और भी कि संविधान में भारत के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम संबंधी उपबंध है भाग नौ ये तेरह के अंतर्गत। हमारे संविधान का वह भाग जिसमें तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है नौ में। संघ एवं राज्यों के बीच विधायी संबंधों के बारे में उल्लेख किया गया है कि भारतीय संविधान के भाग ग्यारह के अध्याय एक में। भारतीय संविधान की अनुसूचियों में से वह अनुसूची जो राज्य के नामों की सूची और उनके राज्यों के क्षेत्रों का ब्यौरा देती है वह पहली अनुसूची आती है। यदि भारत संघ के एक नए राज्य का सृजन करना हो तो संविधान की किस अनुसूची को अवश्य संशोधित किया जाना चाहिए? पहली अनुसूची को। भारत के संविधान की चौथी अनुसूची विविधित करती है राज्यसभा में स्थानों के आवंटन को। यदि भारत संघ के एक नए राज्य का सृजन करना हो तो संविधान की अनुसूचियों में जिस एक को अवश्य संशोधित किया जाना चाहिए वह अनुसूची है पहली अनुसूची। अब आता है कि भारतीय संविधान की तृतीय अनुसूची में उपबंधित दिया गया है कि संघ के मंत्री के लिए पद की शपथ का प्रारूप। दूसरा आता है कि उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप। और तीसरा आता है कि संसद के सदस्य द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप इसके अंतर्गत तृतीय अनुसूची के अंतर्गत आता है। अब आता है कि राष्ट्रपति द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद साठ में। अब इसमें सुमेलित दिए गए हैं कि संविधान की अनुसूची और विषय दिए गए हैं। तीसरी अनुसूची शपथ और प्रतिज्ञान के प्रारूप में। दसवीं अनुसूची दल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता संबंधी उपबंध में। आठवीं अनुसूची भाषाओं के संदर्भ में। नौवीं अनुसूची विशिष्ट अधिनियमों या विनियमों के विधिमान्यकरण में। चौथी अनुसूची राज्यसभा में स्थानों के आवंटन से संबंधित है। अब आता है तृतीय अनुसूची। तृतीय अनुसूची जो संबंधित है शपथ एवं उनके प्रतिज्ञान के फल प्रारूप से। चतुर्थ अनुसूची राज्यों या संघ राज्य क्षेत्रों के राज्यसभा में स्थानों के आवंटन से। सातवीं अनुसूची संसद और राज्य विधानमंडलों द्वारा बनाई गई विधियों की विषय सूची में और आठवीं अनुसूची भाषाओं से संबंधित होती है। अब इसमें सूचियां और विषय दिए गए हैं। चतुर्थ अनुसूची जो है राज्यसभा में स्थानों के आवंटन से संबंधित है। षष्ठम अनुसूची असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम के जनजातीय क्षेत्र से। अष्टम अनुसूची भाषाओं से। नवम भूमि सुधार अधिनियम से। अब और भी इसमें सुमेलित है। सूची एक है जो सातवीं अनुसूची के अंतर्गत आती है जिसमें विधायी शक्तियों का वितरण, संघ राज्य एवं समवर्ती सूचियां हैं। आठवीं अनुसूची के अंतर्गत भाषाएं आती हैं। अब आता है और भी कि नवीं से अनुसूची जो है वह कुछ अधिनियमों के विधिमान्यकरण से संबंधित है। दसवीं अनुसूची दल बदल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता से संबंधित है। राज्य भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु सम्मिलित अनुसूची है नौवीं अनुसूची। प्रधानमंत्री जिनके कार्यकाल में संविधान में नौवीं अनुसूची को पुनः स्थापित किया गया था, जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल में। कोहेलो केस भारत के संविधान की किस अनुसूची के संबंधित है? नौवीं अनुसूची के। भारत के संविधान के अंतर्गत आर्थिक योजना का विषय है समवर्ती सूची का। भारत के संविधान की अनुसूची में तीन विधायी सूचियों का प्रावधान किसमें है? अनुच्छेद सात में। संघीय सूची में संतानवे प्रविष्टियां हैं, वर्तमान में अंठानवे। राज्य सूची में छियासठ प्रविष्टियां, वर्तमान में फिफ्टी नाइन। समवर्ती सूची में सैंतालीस प्रविष्टियां हैं, लेकिन वर्तमान में बावन प्रविष्टियां इसके अंतर्गत आती हैं। जानवरों के प्रति क्रूरता को रोकथाम भारतीय संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? समवर्ती सूची में। फिर आता है समवर्ती सूची का विषय क्या है? समवर्ती सूची का विषय जो है आपराधिक मामले के संदर्भ में है। फिर आता है भारत के संविधान की समवर्ती सूची में जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन इससे संबंधित है। अब आता है सार्वजनिक स्वास्थ्य एवं स्वच्छता के संदर्भ में यह राज्य सूची के अंतर्गत आता है। जनगणना संघ सूची का विषय है। राज्यसभा में सीटों का वितरण चौथी अनुसूची का और दल बदल विरोधी जो है वह दसवीं अनुसूची का विषय है। अब आती है समवर्ती सूची में शिक्षा संबंधित है। शिक्षा जो प्रारंभ में राज्य सूची का विषय थी उसे समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। भारतीय संविधान के जिस संशोधन से वनों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया वह बयालीसवें संविधान संशोधन से हुआ। इसमें सूची वन सूची और विषय दिए गए। वन जो है वह समवर्ती अनुसूची से संबंधित है। डाकघर बचत बैंक संघीय सूची से, जन आधार राज्य सूची से और शेयर बाजार संघीय सूची से संबंधित है। केंद्र सूची में जनगणना है, राज्य सूची में पुलिस और सार्वजनिक व्यवस्था, समवर्ती सूची में जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन आता है। अवशिष्ट विषय जो आते हैं वह केंद्र के अधीन अंतरिक्ष अनुसंधान इसके अंतर्गत केंद्र के अधीन आते हैं। सही कथन दिया गया है कि भारत की संसद किसी कानून विशेष को भारत के संविधान की नौवीं अनुसूची में डाल सकती है। नौवीं अनुसूची में डाले गए किसी कानून की वैधता का परीक्षण न्यायपालिका के द्वारा किया जाता है। अब आता है कि भारतीय संविधान के वे प्रावधान जो शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं, जिसमें पहला आता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व, दूसरा आता है ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकाय, तीसरा आता है पंचम अनुसूची, छठा चौथा आता है षष्ठम अनुसूची और सात पांचवा आता है सप्तम अनुसूची। ये सभी भारतीय संविधान में शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं। अब आता है भारत के संविधान की एक अनुसूची जिसमें दल बदल विरोधी कानून विषयक है, वह दसवीं अनुसूची है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में शामिल है बैंकिंग, बीमा, जनगणना, कृषि तथा गैस और गैस संक्रमण विषय है राज्य सूची में। वह विषय जिसमें भारतीय संविधान की संघ सूची संबंधित है, रक्षा, वैदेशिक मामले, रेलवे। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य सूची का उल्लेख है।
रेलवे पुलिस का। पंचायती राज विषय सम्मिलित है राज्य सूची में। वह विषय जो भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत समवर्ती सूची जो कि सूची थर्ड में शामिल है, वह दंड प्रक्रिया संहिता आती है। विवाह विवाह विच्छेद और गोद लेना संविधान की सातवीं अनुसूची में सम्मिलित की गई सूची थर्ड में, समवर्ती सूची में। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की वह सूची जो कि प्रविष्टि जिसका संबंध राज्य के विधानमंडल के निर्वाचन से, उसमें सूची एक, प्रविष्टि सेवेंटी टू और सूची दो में प्रविष्टि थर्टी सेवन आती है। सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार उल्लेखित है सातवीं अनुसूची के अंतर्गत। भूमि सुधार के विषयों के अंतर्गत आता है राज्य सूची। संविधान की वह अनुसूची जिसके अधीन जनजातीय भूमि का खनन के निजी पक्षकारों को अंतरण, अलंकृत और शून्य घोषित किया जा सकता है पांचवीं अनुसूची के अंतर्गत। अब आता है कि यदि किसी विशिष्ट क्षेत्र को भारत के संविधान की पांचवीं अनुसूची के अधीन लगाया जाता है तो वह कथन जो इसके परिणाम को सर्वोच्च रूप से प्रतिबिंबित करता है, इससे जनजातीय लोगों की जमीनी गैर जनजातीय लोगों को अंतरित करने पर रोक लगेगी। अब आता है भारत के संविधान के विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है पांचवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची जिन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है वह है असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। भारत के संविधान में पांचवीं अनुसूची, छठी अनुसूची के उपबंध दिए गए अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के हितों के संरक्षण के संदर्भ में। स्वायत्त जिला के संदर्भ में सही कथन दिया गया है कि प्रत्येक स्वायत्त जिला परिषद में तीस सदस्य होते हैं। स्वायत्त जिला परिषद के छब्बीस सदस्य मतदान के द्वारा चुने जाते हैं तथा शेष चार राज्यपाल द्वारा मनोनीत होते हैं। असम के स्वायत्त जिलों में भारतीय संसद द्वारा पारित कानूनों को निर्देशित करने का अधिकार राज्यपाल के पास होता है। अब आता है पंचायतों के संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है अनुच्छेद 243 के अंतर्गत। फिर आता है कि संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? पंचायती राज से। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल विषय की संख्या उनतीस है। राष्ट्रपति की सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगाता है, सिफारिश के बगैर जो विधेयक कोई कर लगाता है उसके संदर्भ में आता है कि विधायिका में नहीं रखा जा सकता। यह प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो अनुच्छेद 117 के अंतर्गत आता है। वित्त विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध है कि वह अनुच्छेद 117 में। भारतीय संविधान में अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान किसके अंतर्गत किया गया? अनुच्छेद 312 के अंतर्गत। अंतर्जातीय अंतर्राज्यीय व्यापार एवं व्यवसाय की स्वतंत्रता नियत की गई अनुच्छेद 301 के अंतर्गत। सही सुमेलित दिया गया है जिसमें अंतर राज्य परिषद अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत आता है। प्रशासनिक न्यायाधिकरण अनुच्छेद 323 के अंतर्गत का के अंतर्गत आता है। इसमें सही सुमेलित दिया गया है कि भारत का निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324 में, अनुच्छेद उनतालीस से सामान्य न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता से संबंधित है। ग्राम पंचायतों का संगठन अनुच्छेद 40 में, समान नागरिक संहिता अनुच्छेद 44 में, अनुच्छेद 50 के अंतर्गत न्यायपालिका और कार्यपालिका में पृथक्करण। फिर सूची एक और दो दी गई है जिसमें अनुच्छेद 124 जो है वह संघीय न्यायपालिका से संबंधित है। अनुच्छेद पाँच नागरिकता से, अनुच्छेद तीन सौ बावन आकस्मिक प्रावधान से, अनुच्छेद 245 विधायक शक्तियों के वितरण से संबंधित है। अब आता है अनुच्छेद अनुच्छेद चौदह जो है समानता के अधिकार से, अनुच्छेद छत्तीस राज्य की परिभाषा जो कि निर्देश तीन निर्देशक तत्वों से संबंधित है। चौहत्तर में मंत्रिपरिषद है, तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन प्रक्रिया है। अब आता है विधानता नए राज्यों को शामिल करना किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? अनुच्छेद दो में। विधि के समक्ष समता का अधिकार अनुच्छेद चौदह में। गिरफ्तारी और निरोध के संरक्षण अनुच्छेद बाईस में। राष्ट्रपति का विधेयक को अनुमति देने का अधिकार जो है अनुच्छेद एक सौ ग्यारह के अंतर्गत आता है। अब आता है और भी अनुच्छेद के अनुच्छेद चौवन के अंतर्गत दिया गया है कि भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन, अनुच्छेद पचहत्तर में प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति, अनुच्छेद एक सौ पचपन में राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति, अनुच्छेद एक सौ चौसठ में राज्य के मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति और अनुच्छेद एक सौ सत्तर के अंतर्गत राज्य विधानसभाओं का संरचना दी गई है। अब और भी अनुच्छेद दिए गए हैं कि अनुच्छेद इकसठ कहता है राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाता है, अनुच्छेद सड़सठ खा जो है उपराष्ट्रपति पर हटाता है, अनुच्छेद चौरानवे स्पीकर को हटाना है और अनुच्छेद नब्बे राज्यसभा के उपसभापति को हटाता है। और भी अनुच्छेद दिए गए हैं जिसमें अनुच्छेद तीन सौ तेईस एक जो दिया गया है प्रशासनिक अधिकरण से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ चौबीस निर्वाचन से, अनुच्छेद तीन सौ तीस दिए गए हैं लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के सदस्यों के आरक्षण से, अनुच्छेद तीन सौ बीस लोक सेवा आयोगों के कार्य से, दो सौ अस्सी वित्त आयोग से, तीन सौ साठ वित्तीय आपात से संबंधित है। और भी अनुच्छेद है जिसमें तीन सौ इकहत्तर का जो है वह नागालैंड राज्य से संबंधित है, तीन सौ इकहत्तर खा असम से, तीन सौ इकहत्तर गा मणिपुर से, तीन सौ इकहत्तर घा आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से संबंधित है। और भी अनुच्छेद जिसमें भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अनुच्छेद तीन एक सौ अड़तालीस के अंतर्गत है। संघ लोक सेवा आयोग अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह, आपातकाल की स्थिति की घोषणा तीन सौ बावन, अखिल भारतीय सेवाएं अनुच्छेद तीन सौ बारह, सांविधिक संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, अंतर्राज्य परिषद अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत आता है। अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता का अंत है। अनुच्छेद अठहत्तर में राष्ट्रपति को जानकारी देने के संदर्भ में प्रधानमंत्री के कर्तव्य है। अनुच्छेद तीन सौ बावन में आपात स्थिति की घोषणा और अनुच्छेद एक सौ बानवे में राज्य विधानमंडल के सदस्यों की निर्भरता से संबंधित प्रश्नों पर निश्चय है। फिर और भी अनुच्छेद आते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में निर्वाचन आयोग दिया गया, अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह में लोक सेवा आयोग, अनुच्छेद दो सौ अस्सी में वित्त आयोग, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग दिया गया। अनुच्छेद इसमें सही सुमेलित दिए गए हैं कि अनुच्छेद दो सौ पंद्रह जो है वह उच्च न्यायालयों का अभिलेख न्यायालय होना है। अनुच्छेद दो सौ बाईस किसी न्यायालय का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में अंतरण है। अनुच्छेद दो सौ छब्बीस में विशेष रिट जारी करने की उच्च न्यायालय की शक्ति और अनुच्छेद दो सौ सत्ताईस में सभी न्यायालयों के अधीक्षण की उच्च न्यायालय की शक्ति दी गई है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है आपका कि केंद्र शासित प्रदेशों में उच्च न्यायालय का प्रावधान जो है संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के अंतर्गत दिया गया। इसमें अनुच्छेद पचहत्तर फर्स्ट में केंद्रीय मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है। अनुच्छेद छिहत्तर में भारत का न्यायवादी है। अनुच्छेद एक सौ इकतीस में सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार आता है। कार्य करने का अधिकार अनुच्छेद इकतालीस के अंतर्गत आता है। कार्य करने के लिए सही और मानवीय स्थिति अनुच्छेद बयालीस में है। शेष पूर्व देखभाल और छह वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए शिक्षा का व्यवस्था अनुच्छेद पैंतालीस के अंतर्गत है। फिर आता है कि पंचायत जो है भाग नौ में आती है, नगरपालिकाएं भाग नौ का में, सहकारी समितियां भाग नौ खा में और अधिकरण चौदह का में आते हैं। अब आता है उद्देशिका। उद्देशिका के संदर्भ में दिया गया है कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज मतलब कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। अब आता है कि भारत के संविधान में तीन प्रकार के न्याय, पांच प्रकार की स्वतंत्रता और दो प्रकार की समता, एक प्रकार की भ्रातृत्व का उल्लेख किया गया है किसमें प्रस्तावना में। भारत के संविधान के निर्माताओं का मत प्रतिबिंबित होता है उद्देशिका प्रस्ताव में। भारतीय संविधान में 26 जनवरी 1950 को सही संवैधानिक वस्तु स्थिति तब संविधान में लागू किया गया था, वह संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य में। संविधान का संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किया गया है भारत एवं इंडिया नाम से। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के संदर्भ में सही क्रम है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावनाओं में जोड़े गए शब्द हैं समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, अखंडता। भारत के धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है संविधान की प्रस्तावना को। अब आता है आपका कि बंधुत्व, संप्रभु, समानता, अखंडता में वह शब्द जो 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था वह अखंडता था। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को घोषित किया गया एक सार्वभौमिक समाजवाद पंथ निरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणतंत्र के रूप में। संविधान सभा की उद्देशिका के संदर्भ में सही कथन है कि पंडित नेहरू द्वारा ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंतोगत्या उद्देशिका बना। इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है। संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकता और इसका संशोधन किया जा सकता है। तो ये उद्देशिका के संदर्भ में सत्य कथन है। अब आता है कि संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप क्या है कि इसे लागू नहीं किया जा सकता है। भारतीय संविधान में संशोधन किया गया उद्देशिका में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। वह शब्द जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं थे वह समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता थे। भारत के संविधान के आमुख का लक्ष्य उसके सभी नागरिकों के लिए सुनिश्चित करना है सामाजिक और आर्थिक न्याय, विचार तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अवसर की समानता और प्रतिष्ठा, व्यक्ति की प्रतिष्ठा। इसमें कथन और कारण दिए गए जिसमें दोनों ही कथन सही हैं। कथन कहता है कि भारत एक स्वतंत्र संप्रभु संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य है और कारण कहता है कि इसे बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया है। अब आता है आपका कि भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ क्या है कि भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है हम भारत के लोक शब्दों से। हम भारत के लोक शब्दों का प्रयोग भारतीय संविधान में संविधान की प्रस्तावना में किया गया। सभी व्यक्ति पूर्णता और समान रूप से मानव है, यह सिद्धांत माना जाता है सार्वभौमिकतावाद का। भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त किया गया है। भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं होगा।
संप्रभुता, लोकतांत्रिक, पंथ निरपेक्ष और संघीय में से वह शब्द जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है वह संघीय है। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, प्रभुता संबंध, लोक कल्याण में से भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है लोक कल्याण। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णन नहीं है आर्थिक स्वतंत्रता का। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है धार्मिक न्याय का। अब आता है कि संविधान की प्रस्तावना के बारे में कथन सत्य है कि समाजवादी, पंथ निरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे। ये शब्द बयालीसवें संविधान 1976 द्वारा जोड़े गए थे। संविधान का वह भाग जो उसकी आत्मा कहलाती है वह उद्देश्य का है, जिसे बी आर अंबेडकर के द्वारा अनुच्छेद 32 के अंतर्गत कहा गया था। भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक जन्म गणतंत्र की जन्म कुंडली कहा है के एम मुंशी ने। संविधान को एक पवित्र दस्तावेज कहा है बी आर अंबेडकर ने। बेरुबारी, सज्जन सिंह, गोलकनाथ, केशवानंद भारती वादों में से किस बात के निर्णय को सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया था? उद्देश्य का हिस्सा नहीं है बेरुबारी वाद का। उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देश्य का संविधान का भाग है, यह बॉम्बे बनाम यूनियन ऑफ इंडिया वाद के अंतर्गत कहा था। सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया था केशवानंद भारती वाद में। भारत के संविधान में उद्देश्यों में से एक में के रूप में आर्थिक न्याय का उपबंध किया गया उद्देशिका और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों, उद्देश्यों की रूपरेखा रखी गई है उनकी व्याख्या की गई है मूल अधिकारों, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों और मौलिक कर्तव्यों के अध्याय में। भारतीय संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करता है संविधान की प्रस्तावना। भारत के संविधान की उद्देशिका में व्यवस्था की गई है तीन प्रकार के न्याय की। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में इसके सभी नागरिकों को प्रदान की गई व्यवस्था है सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। भारत के संविधान की उद्देशिका संविधान का भाग है, किंतु उसके अन्य भागों से स्वतंत्र होकर उसका कोई विधिक प्रभाव नहीं है। संविधान में आमुख के संदर्भ में सही कथन दिए गए हैं कि न्यायालय में वह लागू नहीं होता है। महत्वपूर्ण है कि उसकी उपयोगिता है। तीसरा आता है कि शासन करने के उद्देश्यों को उल्लेखित करता है और चौथा आता है कि संविधान के कानूनी अर्थ निर्णय में सहायता करता है। और सत्य कथन है कि सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है। तो इसके संदर्भ में ये सभी प्रस्तावना के संदर्भ में इसके संदर्भ में सभी कथन सत्य हैं। अब आती है शासन प्रणाली के बारे में। शासन प्रणाली में आता है कि राज्य शब्द सर्वोत्तम रूप से परिभाषित करता है व्यक्तियों का एक समुदाय जो बिना किसी बाह्य नियंत्रण के एक निश्चित भूभाग में स्थायी रूप से निवास करता है और जिसकी एक संगठित सरकार होती है। ध्वज, राजधानी, संप्रभुता और शासनाध्यक्ष में से राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है क्या है? वह संप्रभुता है। भारत की संप्रभुता के संदर्भ में सत्य कथन है कि भारत राष्ट्रमंडल का सदस्य है, लेकिन इसके कारण भारत की संप्रभुता कम नहीं होती है। भारतीय संविधान में जिस प्रकार की शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है वह कौन सी है? संसदात्मक शासन प्रणाली। वह संसदात्मक सरकार आरंभ की गई है ग्रेट ब्रिटेन में। भारतीय संविधान की विशेषताएं हैं संसदात्मक सरकार, संघात्मक सरकार, स्वतंत्र न्यायपालिका। भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है, अध्यक्षात्मक सरकार है।
संसदीय व्यवस्था वाली सरकार वह होती है जिसमें सरकार संसद के प्रति उत्तरदायी होती है और उसके द्वारा हटाई जा सकती है। भारतीय संसदीय प्रणाली ब्रिटिश संसदीय प्रणाली से इस बात से भिन्न है कि भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की प्रणाली है। हमने ब्रिटिश मॉडल पर आधारित संसदीय लोकतंत्र को अपनाया है, किंतु हमारा मॉडल उस मॉडल से भिन्न है क्योंकि जहाँ तक विधि निर्माण का संबंध है, ब्रिटिश संसद सर्वोपरि अथवा संप्रभु है, किंतु भारत में संसद की विधि निर्माण की शक्ति परिसीमित है। भारत में संसद के किसी अधिनियम के संशोधन की संवैधानिकता से संबंधित मामले उच्चतम न्यायालय द्वारा संविधान पीठ को भेजे जाते हैं। अब आता है कि धर्मनिरपेक्ष राज्य संसदीय पद्धति सरकार, संघीय नीति और राष्ट्रपति पद्धति सरकार में से भारतीय राजनीतिक पद्धति के बारे में सही नहीं है। राष्ट्रपति पद्धति की सरकार संसदीय स्वरूप के शासन का प्रमुख लाभ है कि कार्यपालिका विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी बनी रहती है। भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है कि वह मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। भारत के संदर्भ में संसदीय शासन प्रणाली में निम्न सिद्धांत संस्थापित हैं, जिनमें मंत्रिमंडल के सदस्य संसद के सदस्य होते हैं। दूसरा आता है कि जब तक मंत्रियों को संसद या लोकसभा का विश्वास प्राप्त रहता है तब तक ही वे अपने पद पर बने रहते हैं। संसदात्मक शासन व्यवस्था में विधायिका का कार्यपालिका पर नियंत्रण होता है। राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होती हैं। अब आता है भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण आते हैं। पहला आता है कि यह एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है। दूसरा आता है कि इसमें संसदात्मक स्वरूप की सरकार है। तीसरा आता है कि सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता में निहित है। और चौथा आता है कि सत्ता को केंद्र और राज्यों में विभाजित किया गया। इसमें सही कथन दिए गए हैं कि भारत एक लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था है। दूसरा है कि भारत एक प्रभुता संपन्न राज्य है। तीसरा आता है भारत में लोकतांत्रिक समाज है। और चौथा आता है कि भारत एक कल्याणकारी राज्य है। भारतीय राज्य व्यवस्था की विशेषताएं दी गई हैं कि एक संविधान संगत सरकार, लोकतांत्रिक सरकार और विधि का शासन इसके अंतर्गत आता है। अब आता है कि केंद्र एवं राज्य सरकारों को प्राधिकार प्राप्त होता है भारतीय संविधान से। सुशासन की विशेषता नहीं है लाल फीताशाही की। विधि और स्वाधीनता के बीच सबसे उपयुक्त संबंध को कौन प्रतिबिंबित करता है? यह यदि विधि नहीं है तो स्वाधीनता भी नहीं है। कल्याणकारी राज्य का क्या उद्देश्य है? अधिकतम संख्या का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करना। राज्य हर जगह है, यह अंतराल शायद ही कोई छोड़ता है, यह व्याख्या की गई है कल्याणकारी राज्य की। फिर आता है कि भारतीय संविधान का दर्शन है कल्याणकारी राज्य, समाजवादी राज्य, राजनीतिक समानता। भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है साम्यवादी राज्य। भारत में राजनीतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत है जनता। अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली का आधारभूत तत्व है एकल कार्यपालिका। सत्य कथन है कि भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है। भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि जनता को सरकार के चुनने और बदलने का अधिकार प्राप्त होता है। Bharat ka samvidhan परिसंघीय भी निर्धारित होता है केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के वितरण से। भारतीय संविधान है अंशतः कठोर और अंशतः लचीला। भारत की संसदीय शासन प्रणाली और ब्रिटेन की संसदीय शासन प्रणाली में अंतर है न्यायिक समीक्षा का। फिर आता है विधि के शासन के प्रमुख लक्षणों के रूप में माना जाता है शक्तियों के परिसीमन को, विधि के समक्ष क्षमता को और स्वतंत्रता और नागरिक अधिकार को।
कथन और कारण दिए गए हैं, जिसमें कथन कारण का स्पष्टीकरण नहीं है कि कथन कहता है कि भारत के संविधान में एक संघीय प्रणाली का प्रावधान है और उसने एक बहुत शक्तिशाली केंद्र की रचना की हुई है। अब आता है कि कानून को लागू करने के मामले में कोई विधान जो किसी कार्यपालिका या प्रशासनिक अधिकारी को अनिर्देशित, अनियंत्रित विवेक अधिकार देता है, भारत के संविधान के अनुच्छेद चौदह, अट्ठाईस, बत्तीस या बाईस में से उल्लंघन करता है, वह अनुच्छेद चौदह का उल्लंघन करता है। भारत के संविधान के संघीय लक्षण क्या है कि केंद्र या राज्यों की भी शक्तियों का बंटवारा, पूर्ण रूप से लिखित संविधान और स्वतंत्र न्यायपालिका आता है। अब आता है कि भारतीय संघीय व्यवस्था में एकात्मक तत्व है। पहला आता है एकहरी नागरिकता, फिर आता है राज्यपालों की नियुक्ति, आपातकालीन प्रावधान, अखिल भारतीय सेवाएं, राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व, राज्य विधेयकों पर राष्ट्रपति की स्वीकृति और राज्यों में सांविधिक सांविधिक संकट के उपबंध इसके अंतर्गत दिए गए हैं। अब आता है कि भारत एक गणतंत्र है और इसमें निहित अंतर्निहित है, राज्य का अध्यक्ष निर्वाचित होता है, अर्थात भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। अब आता है भारत में संघीय व्यवस्था से संबंधित सही कथन है कि संविधान की शासन मूल संरचना में एक संघीय व्यवस्था की है और प्रस्तावना करता है कि यह एकात्मक झुकाव में उसमें सशक्त मिश्रण है। इसमें कथन दिए गए, कथन कहता है कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है और कारण दिया गया कि भारत अपना का भारत का अपना एक संविधान है, जिसमें दोनों कथन सत्य हैं लेकिन दोनों एक दूसरे की व्याख्या नहीं करते। अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की विशेषताएं हैं कि कार्यपालिका का प्रमुख राष्ट्रपति होता है, राष्ट्रपति अपनी मंत्रिपरिषद का चयन स्वयं करता है और राष्ट्रपति व्यवस्थापिका को भंग नहीं कर सकता है। अब आती है अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली का उदय सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? संयुक्त राज्य अमेरिका में। कथन और कारण दिए गए कि कथन कहता है कि भारत का राष्ट्रपति परोक्षतः निर्वाचित होता है। कारण कहता है कि भारत में संसदीय प्रणाली के गणतंत्रवाद के साथ जोड़ा गया है। इसमें कथन और कारण दोनों सत्य हैं और दोनों एक दूसरे का स्पष्टीकरण भी है। अब आता है कथन कारण, जिसमें कथन और कारण दिए गए हैं, जिसमें दोनों ही सत्य हैं कि राजनीतिक दल लोकतंत्र के जीवन रखते हैं। वो कारण कहता है कि लोग खराब शासन के लिए सामान्यतः राजनीतिक दलों को कोसते हैं। इसमें कथन फिर कथन और कारण आते हैं, जिसमें भारत में संघवादता व्यवहारिक नहीं है। कारण कहता है कि भारत एक संघीय राज्य नहीं है। और भी कथन कारण आते हैं कि कथन कहता है कि भारत की संघात्मक संरचना मुख्य उद्देश्य इसकी बहुआयामी विविधताओं में से एक राष्ट्र का निर्माण करना और राष्ट्रीय एकता को संरक्षित करना है। और कारण कहता है कि विविधताओं को समंजन में इसे सशक्त न कि कमजोर भारतीय राष्ट्रीयता का निर्माण हुआ हो। एक दूसरे की व्याख्या भी करते हैं। कथन और कारण और भी दिए गए। कथन कहता है कि भारतीय महिलाएं, दलित, निर्धन एवं अल्पसंख्यक समूह भारत में लोकतंत्र के सबसे बड़े दावेदार हैं। कारण कहता है कि भारत में लोकतंत्र अधिक आत्मसम्मान की कामना वाहक बनकर उभरा हुआ है। तो एक दूसरे का स्पष्टीकरण भी है। अब आता है कि भारतीय संविधान की वृद्ध होने का कारण क्या है। इसमें आता है कि यह संघ एवं राज्य सरकारों का संविधान है। इसमें अनेक संविधानों के अनुभव समाविष्ट हैं। इसमें विस्तृत प्रशासकीय प्रावधान है और यह एक बड़े देश के शासन से संबंधित है। अब इसमें कथन और कारण दिए गए, जिसमें कथन कहता है कि भारतीय राजनीतिक व्यवस्था की प्रकृति में निरंतरता और परिवर्तन के तत्व मूर्त रूप से पाए जाते हैं। और कारण कहता है कि भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में निम्न राजनीतिक कार्यशैलियों जैसे आधुनिक शैली, परंपरागत शैली और संत शैली के तत्व समाहित है। अब आता है आपका नेक्स्ट कि इसमें कथन और कारण इसमें भी दिए गए हैं जो कि एक दूसरे की व्याख्या नहीं करते। कथन कहता है कि भारतीय संघीय व्यवस्था अर्धसंघात्मक कहा जाता है और कारण कहता है कि भारत में एक स्वतंत्र न्यायपालिका है जिसे न्यायिक पुनरीक्षण का अधिकार प्राप्त है। भारतीय संविधान कैसा है? भारतीय संविधान की प्रकृति में संघात्मक किंतु भावना में एकात्मक है। भारतीय संघ राज पद्धति में संघबद्ध होने वाली इकाइयों के बीच समझौते का परिणाम नहीं है। कथन और कारण दिया गया है जो कि एक दूसरे की व्याख्या करता है। कथन कहता है कि भारतीय संविधान अर्धसंघात्मक है, कारण कहता है कि भारतीय संविधान ना तो संघात्मक है ना ही एकात्मक। अब आता है कि भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद किसने कहा है? जी ऑस्टिन ने। भारत अर्धसंघात्मक राज्य है बाय केसी व्हीलर ने कहा है। संविधान, भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है, यह केसी व्हीलर का कथन है। फिर आता है संविधान को संघात्मकता के तंग में ढांचे में नहीं ढाला गया है, यह कथन बी आर अंबेडकर का है। गणतंत्रीय अवधारणा से संबंधित है, एक राज्य जिसमें जनता सर्वोच्च हो, सर्वोच्च शक्ति निर्वाचित प्रधान में निहित हो और एक ऐसी सरकार जो जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधियों की हो, यह गणतंत्रीय अवधारणा से संबंधित है। संवैधानिक सरकार के बारे में, संवैधानिक सरकार वह है जो व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की स्वतंत्रता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है। इसकी परिभाषा में संवैधानिक सरकार का अर्थ सीमित सरकार होता है। सांविधिक सरकार से आशय होता है कि कोई सरकार जो संविधान की सीमाओं से परिबद्ध हो। भारत में दल विहीन प्रजातंत्र प्रस्तावित किया गया महात्मा गांधी और जयप्रकाश नारायण से। मिथकों और कहावतों के रूप में प्रशासन के सिद्धांतों को अस्वीकार किया गया हर्बर्ट साइमन ने। विकास प्रशासन की अवधारणा से संबंध है फ्रेड डब्ल्यू फ्रेड डब्ल्यू रिंग्स के। राज व्यवस्था के संदर्भ में स्वतंत्रता की सर्वाधिक उपयुक्त व्याख्या है स्वयं को पूर्णता विकसित करने का अवसर। समाज में समानता होने का एक निहितार्थ यह है कि उसमें विशेष अधिकारों का अभाव होना है। अब आता है राष्ट्रीय प्रतीक के बारे में। राष्ट्रीय प्रतीक भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, राष्ट्रीय पुष्प कमल है, राष्ट्रीय पक्षी मोर है, भारत का राष्ट्रीय ध्वज का चक्र का प्रतीक न्याय है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में आरों की कुल संख्या चौबीस है। फिर आता है राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। संपूर्ण राष्ट्रगान का वादन और काल बावन सेकंड और भारत में जनगणमन अपनाया गया था उन्नीस सौ पचास में। अब आता है आपका कि भारत की संविधान सभा में राष्ट्रगान जनगणमन हिंदी का प्रारूप अपनाया गया था चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। भारत के संविधान में राष्ट्रीय ध्वज को प्रारूप को स्वीकार किया गया था बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। भारत शासन पर राजकीय चिन्ह अंगीकृत किया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। भारतीय राष्ट्रीय पंचांग आधारित है शक संवत पर और राष्ट्रीय पंचांग अपनाया गया था बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। अब आता है संघ एवं राज्य क्षेत्र के बारे में, जिसमें पहला आता है कि संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किस नामों से है, भारत तथा इंडिया से। संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत है राज्यों का संघ या यूनियन। भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार किसके अंतर्गत है? संविधान के अनुच्छेद तीन के अंतर्गत। नए राज्यों के गठन की शक्ति निहित है संसद में। भारत के संविधान के अंतर्गत राज्यों की सीमाओं को परिवर्तित करने की शक्ति प्राप्त है संसद को। एक राज्य को संघ में सम्मिलित करने अथवा नए राज्यों की स्थापना करने की कार्यपालिकीय शक्ति संसद को प्राप्त होती है।
नए राज्यों के निर्माण के बारे में सही कथन दिया गया है कि संसद विधि द्वारा एक नए राज्य का निर्माण कर सकती है। इस प्रकार की विधि में संविधान की पहली अनुसूची, चौथी अनुसूची के संशोधन का प्रावधान होगा। इस प्रयोजन के लिए विधेयक संसद में तब तक पुनः स्थापित नहीं किया जा सकता जब तक कि इसे उस राज्य के विधानमंडल को निर्दिष्ट नहीं कर दिया गया जिसके क्षेत्र, सीमाओं या नामों पर इसका नाम प्रभाव पड़ता है। इस प्रकार की विधि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन में नहीं समझी जाएगी। अब आता है भारत एक नया राज्य सृजित करने वाला विधेयक पारित होना अनिवार्य संसद में साधारण बहुमत द्वारा। अभिकथन और कारण दिया गया है जिसमें कहता है कि कारण, अभिकथन कहता है कि किसी राज्य की सीमा बदलने की सिफारिश राष्ट्रपति संसद को देता है और इसके लिए राष्ट्रपति संबंधित राज्य के विधानमंडल द्वारा उस प्रस्ताव पर विचार के एक खास अवधि के भीतर प्राप्त करते हैं। कारण कहता है कि राष्ट्रपति को उस राज्य विधानमंडल का प्रस्ताव मानना अनिवार्य नहीं है। तो इसमें कथन और कारण दोनों सत्य हैं जो कि एक दूसरे की व्याख्या नहीं कर रहे हैं। भारत में संघ राज्यों का प्रशासन होता है राष्ट्रपति के द्वारा। अनुच्छेद 240 के अंतर्गत कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के विनिमय बनाने की शक्ति राष्ट्रपति में निहित है, जिसमें अनुच्छेद 240 एक के क्लॉज का में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, 240 के एक के क्लॉज खा में लक्षद्वीप, 240 क्लॉज एक के सब क्लॉज खा में दादरा और नागर हवेली और दमन एवं दीव और 240 के एक में इड़ा में पुदुचेरी शामिल है। फिर आता है इसमें नोट दिया गया है कि 26 जनवरी 2020 को दो केंद्र शासित प्रदेशों दादरा और नागर हवेली, दमन और दीव को आपस में मिलाकर एक केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नागर हवेली और दमन और दीव घोषित किया गया है। अब आता है कि कब कथन और कारण दिया गया है जिसमें कथन गलत है, कारण सही है। कथन कहता है कि भारत संघ है और कारण कहता है कि किसी भी राज्य क्षेत्र सीमा नाम उसकी सहमति के बिना परिवर्तित करने की शक्ति संघीय संसद को प्राप्त है। तो इसमें कथन तो आपका गलत है, कारण सही है। नए राज्यों के निर्माण में संवैधानिक उपबंध दिया गया है, किसी राज्य का क्षेत्र बढ़ाकर, किसी राज्य का क्षेत्र घटाकर, किसी राज्य का नाम परिवर्तित करके। संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार राज्य की सीमा को बदलने के लिए राज्य की सहमति आवश्यक नहीं है। संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत संसद के एक कानून द्वारा संभव है कि नए राज्यों का गठन, राज्यों के क्षेत्रों में परिवर्तन, राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन आता है। संसद विधि द्वारा भारतीय संघ में नए राज्यों का प्रवेश या उनकी स्थापना कर सकती है और संविधान के अनुच्छेद दो के अंतर्गत है। सही कथन दिया गया है कि संविधान में यूनियन ऑफ स्टेट शब्द प्रयुक्त हुआ है क्योंकि भारतीय राज्यों को अलग होने का अधिकार नहीं है। दूसरा कथन आता है कि एस के धर आयोग ने राज्यों के पुनर्गठन हेतु भाषा के आधार पर की उपेक्षा, प्रशासनिक सुविधा को वरीयता दी। और अनुच्छेद तीसरा कथन कहता है कि पंडित नेहरू, सरदार पटेल, पट्टाभि सीतारमैया की अध्यक्षता में कांग्रेस कमेटी राज्य के पुनर्गठन में भाषाई आधार के पक्ष में नहीं थी। तो इसमें ये सत्य कथन दिए गए। अब आता है भारतीय संघ में एक नए राज्य का सृजन किया गया है तो उसमें संशोधन करना आवश्यक है प्रथम अनुसूची को। भारत में संघ शासित प्रदेश है आठ है। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों की सीटों को आरक्षित किया गया, वर्तमान में बीस है कि वर्तमान में लोकसभा में संघ शासित क्षेत्रों में उन्नीस प्रतिनिधि आते हैं। राज्य पुनर्गठन आयोग में एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कितने राज्य बनाए गए और कितने केंद्र शासित प्रदेश? चौदह राज्य और छह संघ शासित प्रदेश।
अब आता है कि उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन अधिनियम की स्थापना की गई थी चौदह राज्य और छह संघ शासित प्रदेशों में। भारत में वर्तमान में अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। संघ राज्य क्षेत्र के बारे में कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, दिल्ली, चंडीगढ़, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, लक्षद्वीप, दादरा और नागर हवेली, दमन और दीव एवं पुदुचेरी अभी संघ राज्य क्षेत्र शामिल है। दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है। दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का क्षेत्र का दर्जा उनसठवें संविधान, उनहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे के अंतर्गत दिया गया। इसमें सही कथन दिया गया है कि गोवा को उन्नीस सौ सतासी में पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। दूसरा आता है कि दीव को खंबात की खाड़ी में एक टापू है। दमन जो है, दमन और दीव को भारतीय संविधान के छप्पनवें संविधान संशोधन द्वारा गोला, गोवा से अलग किया गया और दादरा और नागर हवेली उन्नीस सौ चौवन में एक पुर्तगाली शासन के अधीन रही। सिक्किम को विधिवत भारत संघ में एक पूर्ण राज्य के रूप में सम्मिलित किया गया है छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। राज्यों का गठन का सही क्रम दिया गया है जिसमें हरियाणा, गोवा, झारखंड और तेलंगाना आते हैं। अब आता है आपका कि राज्यों का भारत संघ के संपूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त होने का सही क्रम है। पहले नंबर पर नागालैंड, फिर हरियाणा, फिर सिक्किम, फिर अरुणाचल प्रदेश। विभिन्न राज्यों में निर्माण के अनुसार है। पहले नंबर पर सिक्किम का हुआ, फिर अरुणाचल प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, फिर झारखंड। छत्तीसगढ़ राज्य के रूप में आया एक नवंबर 2000 को, उत्तराखंड 9 नवंबर 2000 को और झारखंड 15 नवंबर 2000 को अस्तित्व में आया। फिर आता है दिए गए राज्यों में गठन दिया गया। आंध्र प्रदेश का गठन उन्नीस सौ तिरपन में, हरियाणा का उन्नीस सौ छियासठ में, हिमाचल प्रदेश का उन्नीस सौ इकहत्तर में और सिक्किम का उन्नीस सौ पचहत्तर में गठन हुआ। और भी राज्य और स्थापना दी गई। नागालैंड का एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को, मेघालय का इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को, सिक्किम का सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर को, अरुणाचल प्रदेश का बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी को हुआ। और भी राज्य कि हरियाणा का उन्नीस सौ छियासठ में, महाराष्ट्र का उन्नीस सौ साठ में और राजस्थान का उन्नीस सौ अंठावन में। राज्य नागालैंड का गठन उन्नीस सौ तिरसठ में, झारखंड का दो हज़ार में, तेलंगाना का दो हज़ार चौदह में और सिक्किम का उन्नीस सौ पचहत्तर में। और भी सत्य कथन दिए गए हैं कि गोवा को दमन एवं दीव से अलग किया गया, बम्बई राज्य गुजरात एवं महाराष्ट्र में विभाजित किया गया, हिमाचल प्रदेश पहले संघ शासित प्रदेशों की सूची में था और मैसूर राज्य का नाम कर्नाटक राज्य रखा गया। केंद्र शासित प्रदेश और वर्ष है कि लक्षद्वीप को वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में, दमन और दीव को उन्नीस सौ सतासी में, चंडीगढ़ को उन्नीस सौ छियासठ में और दादरा एवं नागर हवेली को उन्नीस सौ इकसठ में वर्ष में केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। कथन दिए गए हैं कि इस कांग्रेस के नागपुर सत्र उन्नीस सौ बीस के पश्चात प्रांतीय कांग्रेस समितियों को भाषाई आधार पर गठन किया गया। फिर आता है दूसरा कि उन्नीस सौ अड़तालीस में कांग्रेस ने भाषाई आधार पर प्रांतों के गठन की मांग को अस्वीकार कर दिया था। तो दोनों ही कथन सही है। भाषा के आधार पर राज्यों के गठन हेतु राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब की गई थी? उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को। अब आता है आपका कि राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस के संदर्भ में सही है कि जस्टिस फजल अली के के एम पणिक्कर और हृदयनाथ कुंजरू इसके सदस्य थे और आयोग ने बम्बई और पंजाब में विभाजन का समर्थन नहीं किया। संसद के पास राज्य पुनर्गठन कानून उन्नीस सौ छप्पन के तहत चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे। भाषाई आधार पर भारत में सर्वप्रथम गठन हुआ था आंध्र प्रदेश का। आंध्र प्रदेश एक भाषाई राज्य के रूप में गठित किया गया था उन्नीस सौ तिरपन में। भाषाई आधार पर पुनर्गठन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ। बिहार, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में से किसी विशेष श्रेणी का दर्जा प्रदान नहीं किया गया बिहार को। अब नागरिकता के संदर्भ में प्रावधान है कि भारत में संविधान में किस भाग के अंतर्गत नागरिकता का प्रावधान है? भाग दो के अंतर्गत। भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में नागरिकता से संबंधित प्रावधान है? अनुच्छेद पाँच से ग्यारह। भारतीय संविधान प्रावधान करती है एकल नागरिकता को। भारतीय नागरिकता प्रदान की जाती है जन्म द्वारा, देशीकरण द्वारा, किसी भूभाग के सम्मेलन द्वारा। भारत का नागरिक अपनी नागरिकता खो देता है यदि वह भारतीय नागरिकता का परित्याग करता है और स्वेच्छा से अन्य देश की नागरिकता प्राप्त करता है। भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करने के लिए कहा गया है, जिसमें कथन दिए गए हैं कि भारत में केवल एक ही नागरिकता और एक ही अधिवास है। दूसरा कथन दिया गया है कि जो व्यक्ति जन्म से नागरिक हो केवल वही राष्ट्राध्यक्ष बन सकता है। और तीसरा कथन दिया गया है कि जिस विदेशों को एक बार नागरिकता दे दी जाती है तो किसी भी परिस्थिति में उसे वंचित नहीं किया जा सकता है। तो इसके संदर्भ में तीन कथन दिए गए हैं, तो इसमें से उपयुक्त में से सही कथन केवल एक ही है कि भारत में केवल एक ही नागरिकता और एक ही अधिवास है। अब आते हैं नागरिकता संशोधन अधिनियम 2015 में भारतीय कार्ड धारकों जो कि प्रवासी नागरिकों के रूप में पंजीकृत होने के लिए अर्ह वे होते हैं। एक अवयस्क बच्चा जिसके अभिभावक भारतीय नागरिकों और भारतीय नागरिक की विदेशी मूल की पत्नी, एक व्यक्ति का परपोता या परपोती जो दूसरे देश का नागरिक है किंतु जिनके पितामह या पितामही, मातामह या मातामही संविधान लागू होने के समय भारतीय नागरिक थे। अब इसमें सत्य कथन दिए गए हैं कि नागालैंड, असम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश तथा गोवा की प्रादेशिक भागों को देखते हुए भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर एक से लेकर तीन सौ इकहत्तर आई तक अंतर्विष्ट किए गए हैं। दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका में। अब आता है कि नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों के लिए सक्षम है संसद। नागरिकता अधिनियम 1955 के अंतर्गत पंजीकरण द्वारा भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के लिए भारतीय मूल के व्यक्ति को भारत में कितने वर्ष बिताने होंगे? सात वर्ष। नागरिकता विधेयक 2019 पारित किया गया था 9 दिसंबर 2019 को लोकसभा द्वारा और 11 दिसंबर 2019 को राज्यसभा के द्वारा पारित किया गया था। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 का उद्देश्य है अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान में उत्पीड़ित अल्पसंख्यक समूहों को नागरिकता प्रदान करना। यहाँ पर यह टॉपिक फिनिश करते हैं। टॉपिक फिनिश करने के साथ साथ यह चैप्टर भी फिनिश करते हैं। अब नेक्स्ट क्लास में मूल अधिकार के संदर्भ में किया जाएगा, जो कि हमारा पार्ट सेकंड होगा। आज हमने पार्ट फर्स्ट को कंप्लीट किया। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसकी मदद मिल सके। और पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन करें। धन्यवाद।